नमस्कार, आप देख रहे हैं CRIME STORY. मैं हूं HEMANT GUPTA. पेश है अब तक की खास खबरें।
उत्तराखंड में बिजली के पोल्स पर तारों का जाल अब देखने को नहीं मिलेगा। केंद्र सरकार ने उत्तराखंड सरकार को बजट आवंटित करना शुरू कर दिया है, जिसमें बिजली के तारों को भूमि के अंदर करने के लिए 188 करोड़ रुपए का बजट खास तौर पर जारी किया गया है। वहीं सन 2021 में पड़ने वाले कुंभ की तैयारी के लिए हरिद्वार में बिजली के तारों को भूमिगत किया जाएगा। साथ ही उत्तराखंड पावर कॉरपोरेशन को इंटरप्राइज रिसोर्स प्लान के क्रियान्वयन के लिए 19.5 करोड़ की स्वीकृति प्रदान की गई है। ऐसे होने से ऊर्जा निगम की विद्युत प्रणाली में सुधार होगा, जिसका सीधा लाभ उपभोक्ताओं को मिलेगा। उत्तराखंड वासियों के लिए अच्छी खबर, शासन की ओर से स्वास्थ्य विभाग ने 421 नए सरकारी डॉक्टरों की नियुक्ति के आदेश जारी कर दिए हैं। इन सभी नए डॉक्टरों की नियुक्ति पहाड़ों में की जाएगी, जिससे प्रदेश की बहाल स्वास्थ्य व्यवस्था को सुधारने में मदद मिलेगी। स्वास्थ्य सचिव नीतीश कुमार झा ने बताया कि चयन बोर्ड से 478 डॉक्टर चयनित हुए हैं, जिसमें 421 की तैनाती के आदेश कर दिए गए हैं। बाकी विभाग की ओर से अन्य डॉक्टरों की तैनाती की प्रतिक्रिया चल रही है। इस माह के अंत तक और भी डॉक्टरों की तैनाती कर दी जाएगी।
देखिए, अभी जो चयन बोर्ड से 478 डॉक्टर चयनित हुए थे, जिसमें से 470 की पोस्टिंग इस हफ्ते हम लोग करने जा रहे हैं, जिन्होंने ज्वाइन भी कर लिया है। कुछ अन्य डॉक्टर्स ने समय मांगा है और उसके अतिरिक्त जो हमारी वेटिंग लिस्ट से डॉक्टर्स हैं उनको भी पोस्टिंग दी जाएगी।
उत्तराखंड में अब लापता चल रहे डॉक्टरों पर गाज गिरनी शुरू हो गई है। ऐसे 48 डॉक्टरों को विभाग की ओर से बर्खास्त कर दिया गया है। स्वास्थ्य सचिव नीतीश कुमार झा ने बताया कि पिछले लंबे समय से यह 48 डॉक्टर लापता चल रहे थे। कई बार विभाग की ओर से अवगत भी कराया गया, इसके साथ ही नोटिस भी भेजा गया, लेकिन अब तक जवाब नहीं मिला तो विभाग ने इन सभी डॉक्टरों को नौकरी से बर्खास्त कर दिया। इसके अलावा भी विभाग के निशाने पर कई और ऐसे डॉक्टर हैं जो लापता चल रहे हैं, उन्हें भी नोटिस भेजा गया है। अगर इनकी ओर से भी लापरवाही बरती गई तो कार्रवाई निश्चित है। वहीं स्वास्थ्य सचिव ने बताया कि विभाग अब नए डॉक्टरों की नियुक्ति की तैयारी कर रहा है।
और इनको अब नौकरी से हटा करके नए डॉक्टर्स की उनकी जगह पर नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। और इसके अतिरिक्त भी जो डॉक्टर्स पिछले 3 साल से कम लेकिन काफ़ी समय से गायब हैं, सबों के नोटिस सर्व किए गए हैं और उन पर आवश्यक कार्रवाई की जाएगी।
कूड़ा उठान वाहनों में जीपीएस लगाने के बाद अब नगर निगम कूड़ा कलेक्शन सेंटरों व बड़े कूड़ेदानों पर सीसीटीवी कैमरे से निगरानी की तैयारी कर रहा है। नगर आयुक्त विजय जोगदंड ने बताया कि शहर में पहले चरण में करीब एक दर्जन स्थानों पर सीसीटीवी कैमरे लगाए जाएंगे। शहर में तमाम मुख्य सड़कों पर निगम ने कूड़े कलेक्शन सेंटर बनाए हुए हैं, जहां पूरे दिन गंदगी बिखरी रहती है, कूड़ेदान भरे रहते हैं और सड़कों पर चारों तरफ कूड़ा बिखरा दिखाई देता है। अब दून स्मार्ट सिटी में शामिल हो चुका है तो निगम हर संभव प्रयास कर रहा है कि किसी भी तरह कूड़ा फैलाने पर अंकुश लगा सके। इसी के तहत कूड़ा उठान के वाहनों में जीपीएस लगाए गए ताकि वाहन वार्डों में कहां जा रहे हैं इसका पता चल सके। इसी क्रम में अब कूड़ेदानों के ऊपर सीसीटीवी कैमरे लगाने की तैयारी की जा रही है।